So hi guys, Adarsh here. आज की इस वीडियो में यार हम जिस कॉलेज के बारे में बात करने वाले हैं वो तमिलनाडु के धरती में बसा एक बहुत ही ब्यूटीफुल कॉलेज है। और आज मैं जिस कॉलेज के बारे में बात करने वाला हूँ वो हमारी जितनी भी सारी एन आई टीज़ है ना उनमें टॉप थ्री एन आई टीज़ में से आती है और इन चंद एन आई टीज़ में से एक है जिसका लोग कंपेरिजन ना कुछ आई आई टीज़ से भी करते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग NIT Trichy के बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन के ऊपर बात करने वाले हैं, जानेंगे इसकी कट ऑफ वगैरह क्या है और भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें आप लोगों में बताने वाला हूँ। तो मैं डिस्क्रिप्शन पे NIT Trichy की अगर आप लोगों को और भी डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहिए, placement के बारे में जानना है और कट ऑफ के बारे में डिटेल तरीके से जानना है, तो मैं डिस्क्रिप्शन पे आप लोगों को लिंक दे दूंगा, वहां से जाके आप लोग चेक कर सकते हैं। और साथ ही साथ मैं बहुत सारे College Reviews भी बनाता हूं, तो उसकी भी लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, वहां से जाके आप लोग College Reviews वगैरह भी चेक वो कर सकते हो। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर लीजिएगा, आगे बहुत सारे रिव्यूज आप लोगों के लिए। तो अगर मैं NIT Trichy की Estd की बात करूँ यार तो वो है हमारा 1964। डेफिनेटली ये हमारी एक गवर्नमेंट कॉलेज है, एनआईटी है हमारी। और मैं एनआईआरएफ रैंकिंग की बात करूँ तो वो है हमारा 8। तो हमारी इससे जो ऊपर की जितनी भी सारी कॉलेजेस हैं वो सारी हमारी आई आई टीज़ हैं। और आठवां नंबर पे हमारा आता है एक एनआईटी जिसका नाम है NIT Trichy. अच्छा, अगर मैं कहूँ तो ये हमारा तमिलनाडु में कॉलेज है और तिरुचिरापल्ली में ये कॉलेज हम लोगों का लोकेटेड है। डेफिनेटली यार मिडिल ऑफ द टाउन में टाउन में इतना बड़ा आप लोगों को कॉलेज देखने को नहीं मिलेगा, तो थोड़ा सा साइड आप लोग कह सकते हैं, मेन टाउन से थोड़ा सा साइड 15-20 किलोमीटर साइड में आप लोगों को ये कॉलेज देखने को मिलेगा, लेकिन बहुत ही ब्यूटीफुल Campus है। कि एनआईआरएफ रैंकिंग की बात करूँ तो लगातार आप लोग साल दर साल अगर आप देखेंगे तो ये कॉलेज कहीं ना कहीं हमारा टॉप 15 में हमेशा लाई करता है। अगर मैं इसकी 2022 की रैंकिंग की बात करूँ तो वो आप लोग देख पाएंगे कि इसकी जो इंजीनियरिंग की रैंक थी वो थी हमारी 8, और भी बा, बाकी सारे जो रैंकिंग है, फॉर एग्जाम्पल मैनेजमेंट के लिए रैंक थी 38, रिसर्च के लिए रैंक थी 23, आर्किटेक्चर के लिए रैंक थी 5, ओवरऑल रैंक थी 21, और भी बहुत सारे यहाँ पे क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग दिया हुआ है, क्यूएस एशिया रैंकिंग दिया हुआ है, और भी बहुत सारे रैंकिंग्स आप लोगों के सामने दिख रहे हैं। अगर अगर तो बीटेक आप लोगों के लिए ऑफर किया जाता है, जिसमें आप लोग बेसिकली आप लोगों को क्लास टेंथ की जो परीक्षा है उसमें 75% चाहिए होता है, और साथ ही साथ आप लोगों को jee mains की परीक्षा देनी पड़ती है, उससे आप लोगों को फिर से यहाँ पे एडमिशन मिलता है। यहाँ पे एमटेक ऑफर किया जाता है, M C A, M B A, M S C, M Arch और एम एस सी जैसी courses, courses यहाँ पे आप लोगों को ऑफर की जाती है। डेफिनेटली पी एच डी भी आप लोगों के लिए यहाँ पे ऑफर वो किया जाता है। अब कुछ बच्चे ये जानना चाह रहे होंगे कि भैया बीटेक तो आपने बताया, लेकिन बीटेक में कौन कौन से ब्रांचेस हैं जो कि आप लोगों को ऑफर वो किए जाते हैं। तो अगर मैं बीटेक की बात करूं तो chemical engineering, civil engineering, computer science and engineering, electrical and electronics engineering, instrumentation and control engineering, mechanical engineering, metallurgy, production engineering और साथ ही साथ बी आर्क भी यहाँ पे ऑफर। फर्स्ट सेमेस्टर आप लोगों को फीस दिखा रहा हूँ, ठीक है। जब मैं यहाँ फीस दिखा रहा हूँ यार तो एक बार ध्यान रखिएगा, तो ये मैं आप लोगों को बीटेक की फीस दिखा रहा हूँ। तो जैसे कि फर्स्ट सेमेस्टर की फीस आप लोगों को यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली 1,02,000 के करीब लगेगा, और Hostel फीस जो लगेगी वो अप्रॉक्सीमेटली 46,900 के करीब लगेगी। जब आप लोग सेकंड सेमेस्टर से जब आप लोग फीस दोगे तो वहाँ पे जो आप लोगों की वन टाइम रिफंडेबल फीस सब है, ये सारी फीस नहीं लगेगी। इसके अलावा जो भी fees structure है वो आप लोगों के यहाँ पे सामने दी गई है। अब उसी के हिसाब से आपके पेरेंट की इनकम क्या है, फॉर एग्जाम्पल 1 लाख से 5 लाख के बीच है, या 1 लाख से कम है, या 5 लाख से ज़्यादा है, उसके हिसाब से आप लोगों को कभी 100% स्कॉलरशिप, कभी आप लोगों को 2/3 स्कॉलरशिप, तो उस तरीके से मिलती है जो कि आप लोगों के सामने दी गई है। अगर चाहें तो एक बार पॉज करके वो देख सकते हैं, ठीक है। तो NIT Trichy के campus one of the biggest या फिर one of the largest campuses in India के कैटेगरी में कहीं ना कहीं आता है, क्योंकि ये Campus हमारी 800 एकर्स में फैली हुई है। जस्ट इमेजिन 800 एकड़ कितना बड़ा होता है। जो हमारी दिल्ली के जो कॉलेजेस हैं, आईआईटी दिल्ली से अप्रॉक्सीमेटली टू टाइम्स होगा। Approximately I am saying, I am not saying कि exactly two times, but approximately two times होगा। तो आईआईटी दिल्ली इतना बड़ा है, तो nit trichy कितना बड़ा होगा, जस्ट इमेजिन। और इसके साथ साथ अगर मैं फैसिलिटीज़ की बात करूं तो इसके अंदर आप लोगों को बॉयज़ Hostel अंदर ही मिलेगा बेशक, girls Hostel, mess facilities, medical and hospitals, library. यहाँ की लाइब्रेरी बहुत ही ब्यूटीफुल है यार। Library, sports facilities, IT infrastructure, auditorium, guest room और ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी, वो सारी चीज़ें आप लोगों को Campus के अंदर ही देखने को मिलेगा। तो इन टोटल बॉयज़ Hostel की बात मैं करूं तो 22 बॉयज़ Hostel आते हैं और गर्ल्स Hostel की बात करूं तो 6 गर्ल्स Hostel है। इन, तो इसका मतलब ये है कि in total 28 hostels are there in NIT Trichy, जो कि मुझे लगता है कि जितने भी सारे आप कॉलेज देखोगे, कहीं पे 10 है, कहीं पे 12 है, कहीं पे 6 है, कहीं पे ऐसे भी है 4 है, यहाँ पे 28 हॉस्टल्स है। डेफिनेटली यार वो Hostel आप लोगों को जो हमारी जो न्यू आई आई टीज़ या फिर न्यू, न्यू ट्रिपल आई टीज़ जो बन रही है, न्यू जनरेशन आई आई टीज़ या न्यू जनरेशन ट्रिपल आई टीज़ या न्यू जनरेशन एन आई टीज़ के ऐसा नहीं मिलेगी, क्योंकि कॉलेज काफ़ी ज़्यादा पुराना है। 1964 में बना है कॉलेज, बेशक बीच बीच में रिनोवेशंस हुए हैं, बट फिर भी जो आप लोगों को हॉस्टल्स वगैरह मिलेंगी वो आप ऐसा मत सोचिएगा कि न्यू जनरेशन आई आई टीज़ के ऐसा आप लोगों को Hostel, जितने भी हॉस्टल्स आप लोगों को कॉलेज के अंदर मिलेंगे ना, उन सारे हॉस्टल्स में television, Aquaguard, water cooler, sports facility जिससे आप लोग इंडोर और आउटडोर गेम्स खेल सकते हैं, वो सारी फैसिलिटी आप लोगों को Hostel के अंदर ही मिल जाएगा। डेफिनेटली जैसे कि कहीं कहीं पे मैं कोरा पे पढ़ रहा था तो जो गर्ल्स Hostel है बेसिकली गर्ल्स के लिए वो नाइट कर्फ्यू रहता है, तो एक सर्टेन टाइम के बाद आप लोगों को घर मतलब कॉलेज के अंदर आना पड़ेगा, यानी कि आप कह सकते हैं Hostel के अंदर आना पड़ेगा। मे बी ये जो टाइम है वो 9 बजे से लेकर 10 बजे तक वेरी करता है, तो गर्ल्स के लिए बेसिकली यहाँ पे होने वाला है नाइट कर्फ्यू। तो ये एक ऐसा, काफ़ी सारे बच्चे, जब मैं साउथ इंडिया की बात करता हूँ, क्योंकि ये कॉलेज nit trichy हमारा तमिलनाडु में, साउथ इंडिया में, तो काफ़ी सारे बच्चे जो कि नॉर्थ से जा रहे होते हैं या फिर वेस्ट से या फिर ईस्ट से जा रहे होते हैं, उनको ऐसा लग रहा होता है कि वहाँ पे खाना किस तरीके से हम लोगों को मिलने वाला है। तो क्योंकि यार यहाँ पे इन टोटल आप लोगों को 9 मेसेज मिल जाते हैं, 9 मेस है और आपके ऊपर है। जैसे कि कई सारे कॉलेज में क्या होता है ना कि Hostel के साथ साथ मेस अटैच्ड होता है, लेकिन यहाँ पे आप लोगों के पास ये खुली आजादी है कि आप जिस भी मेस को चाहे वो उस मेस को चूज कर सकते हैं। साउथ इंडियन, नॉर्थ इंडियन सारे ही खाना आप लोगों को वहाँ पे मिल जाएगा, वेज नॉन वेज जो भी आप लोगों को खाना है, सारी टाइप की फैसिलिटीज आप लोगों को कॉलेज के अंदर ही वो मिल जाने वाली है। तो overall mess facility is very good, 4 time आप लोगों को खाना मिलता है। और अगर मेरे से हो सके तो मैं आप लोगों को यहाँ पे एक मेन्यू दिखा देता हूँ। तो बहुत सारे बच्चे जिनका फॉर एग्जाम्पल जेईई एडवांस में उतना अच्छा रैंक नहीं होता है, तो वो nit trichy की कंप्यूटर साइंस या ईसीई को भी चूज करते हैं। इसीलिए आप लोग यहाँ पे देखेंगे कि इनकी nit trichy की जो कट ऑफ्स है खास करके अदर स्टेट के लिए वो बहुत ज़्यादा हाई जाती है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आर्किटेक्चर के लिए आप लोग यहाँ पे देखें, अगर आप होम स्टेट के लिए देखेंगे तो 797 रैंक पे ये कॉलेज हमारी क्लोज हुई थी, लेकिन अदर स्टेट के लिए अगर देखेंगे 248 रैंक पे ये हमारी क्लोज हो, क्लोज हो गई थी। और जब मैं आर्किटेक्चर बता रहा हूँ तो यहाँ पे आप लोगों का नाटा स्कोर और बी आर्क और बी प्लानिंग की जो एग्जाम होती है उसकी यहाँ पे रैंक आप लोगों को दिखाई जा रही है। और एक बात ध्यान रखिएगा, यहाँ पे जो भी कट ऑफ आप लोगों को दिखाया जा रहा है वो राउंड 6 मतलब कि last round of josaa counselling का दिखाया जा रहा है। CSAB राउंड को मैं बहुत ज़्यादा डिस्कस नहीं करता क्योंकि यहाँ पे रैंक बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करती है और इससे कोई बहुत ज़्यादा फायदा आप लोगों को मिलने वाला नहीं है। और ये जो रैंक है ये 2022 की है और 2021 या उससे पहले की अगर आप लोगों को कट ऑफ देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने जो लिंक दिया है ना वहां पे जाके आप लोग चेक कर लीजिएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है, आराम से आप लोगों को वहां पे रैंक वगैरह दिख जाएगी। अच्छा, अगर मैं केमिकल इंजीनियरिंग की बात करूं, for home state it is 21,000 और फॉर अगर आप अदर स्टेट देखेंगे तो अप्रॉक्सीमेटली 15,200 पे हमारा क्लोज हो जाता है। कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग की कट ऑफ देखें, अदर स्टेट के लिए 996 रैंक पे कॉलेज क्लोज।
एक हज़ार से भी नीचे। और आप, अगर आप होम स्टेट से हैं तो चार हज़ार के करीब। सिमिलरली हम इलेक्ट्रॉनिक्स का देखिए तीन हज़ार छः सौ पे कॉलेज क्लोज। तो जस्ट इमेजिन कि कॉलेज में कंपटीशन क्या और कितने क्रीम बच्चे ये कॉलेज को ऑप्ट करते हैं। रिसर्च वर्क बहुत ज़्यादा अच्छा तरीके से इस कॉलेज में होता है। कॉलेज क्योंकि बहुत ज़्यादा पुरानी है, एलुमनी नेटवर्क बहुत ज़्यादा अच्छा है। फिर आप चाहे हायर स्टडीज़ करना चाहें, placement पे हर जगह में आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा मदद मिलने वाली है। अब मैं आता हूँ placement के ऊपर। तो placement में बहुत, मैं मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा हाईएस्ट placement के ऊपर कभी भी डिस्कस नहीं करता। मुझे सबसे ज़्यादा जो फैसिनेटिंग चीज़ लगता है वो मुझे लगता है मीडियन सैलरी, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देता है। तो इस कॉलेज की अगर आप मीडियन सैलरी देखेंगे, ये कुछ आई आई टीज़ से भी ज़्यादा है। कुछ आई आई टीज़ ऐसे हैं इंडिया में जिसकी मीडियन सैलरी बारह लाख से कम शायद होगी, और एन आई टीज़ तो ऐसे बहुत सारे हैं। लेकिन इस कॉलेज की मीडियन सैलरी, अब जब मैं मीडियन सैलरी कह रहा हूँ तो यहाँ पे केमिकल भी आता है, यहाँ पे सिविल भी आती है, यहाँ पे मैकेनिकल भी आता है, सारे चीज़ों को मिला के, क्योंकि यहाँ पे देखिएगा इस कॉलेज में ब्रांचेस भी बहुत ज़्यादा है। स्टिल इस कॉलेज की मीडियन सैलरी फॉर 2022 एंड 2023, मतलब इस साल के लिए जो मीडियन सैलरी है दैट इज 12 LPA। उससे पहले का अगर आप देखेंगे बीटेक के लिए तो 2019 में इट वाज 9 LPA, 20 में 10.5, 21 में 10.8 एंड फॉर 2022 एंड 2023 it is 12 LPA। Similarly यहाँ पे आप लोगों को बी आर्क, एम टेक और बाकी सारे courses के भी लिए भी दिख रहा होगा, अगर आप चाहें तो एक बार पॉज करके देख लीजिएगा। अब मैं आता हूँ यहाँ पे कि कितने परसेंटेज ऑफ बच्चों को placement लगती है। तो आप यहाँ पे देखिएगा ब्रांच वाइज दिखाया है, जैसे कि B Arch, civil, C S C, triple E के बारे में दिखाया है। तो कंप्यूटर साइंस में अप्रॉक्सीमेटली 98 टू 100% बच्चों को placement लग जाती है। सिविल इंजीनियरिंग में जहाँ पे और सारे कॉलेजेस की कंडीशन बहुत बुरी होती है, 50-55% बच्चों को placement लगती है, 60% बच्चों को placement लगती है। वहीं अगर आप इस कॉलेज में देखेंगे तो हाल में तो यार थोड़ी बहुत placement आप लोग को गिरी है, लेकिन अगर आप 2017-18 में देखेंगे तो 84%, 18-19 में देखेंगे तो 92%, 19-20 में अप्रॉक्सीमेटली 82%, और उसके बाद थोड़ी बहुत placement जो यहाँ पे गिरी है। और बाकी ब्रांचेस के लिए देखें, अब देख लें मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए कट ऑफ के हिसाब से placement अगर आप देखें तो अगर आप फॉर एग्जांपल अगर आप कोर इंजीनियरिंग के लिए बहुत ज़्यादा फैसिनेटिंग है, आपको लगता है कि मुझे कोर इंजीनियरिंग चूज़ करना है, ठीक है, फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रिकल चूज़ करना है, सिविल चूज़ करना है, मैकेनिकल चूज़ करना है, तो ये कॉलेज एक बहुत बहुत ही अच्छी एक ऑप्शन हो सकती है। बहुत सारे आई आई टीज़ या एन आई टीज़ आप लोगों को मिलेंगे जिसमें हो सकता है कि कंप्यूटर साइंस की placement आपको बहुत अच्छी देखने को मिलेगी, लेकिन कोर की placement उतनी अच्छी नहीं होती। लेकिन ये एक हमारा एक ऐसा एन आई टी है, इससे पहले मैंने एक एन आई टी जमशेदपुर के बारे में आपको बताया था, एम एन आई टी जयपुर के बारे में बताया था, तो एम एन आई टी जयपुर का भी कोर का placement अच्छा है, एन आई टी जमशेदपुर की भी कोर की placement अच्छी है, और ये भी कॉलेज एक ऐसा है जिसकी कोर की placement काफ़ी अच्छी है। और बाकी सारी की भी अगर आप चाहें तो एक बार पॉज करके देख लीजिएगा placement. अब यहाँ पे मैं एक 2021-2022 का placement डेटा आप लोगों को दिखा रहा हूँ, क्योंकि कॉलेज के Website में ये मिला नहीं, तो कहीं और से हमने कोशिश किया है कि डेटा को आपके सामने मैं दिखाऊं। तो इस चीज़ को आप 100% एक्यूरेट 2023 के लिए मत मानिएगा, क्योंकि 2023 की इन्फॉर्मेशन अभी कहीं पे आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगी। तो यहाँ पे आप देखिए कि कितने बच्चे को ने रजिस्टर किया, कितने बच्चों को placement लगा, और ये डोमेस्टिक सैलरी, जितनी भी सैलरी है ना, ये डोमेस्टिक मेरे ख्याल से सैलरी दी गई। फॉर एग्जांपल सीएससी में आप देखिए 72.5 लाख, सिमिलरली 78 लाख, और भी बहुत सारी सैलरीज वगैरह यहाँ पे दिखाई गई। ऑफ Campus के बारे में यहाँ पे जिक्र नहीं किया गया होगा, और ये कॉलेज का ही डेटा कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि जहाँ से ये इन्फॉर्मेशन गैदर की गई है। तो ये हमारी placement स्टैटिस्टिक्स है जिसमें मैक्सिमम और मिनिमम सैलरी बताई गई है, और मीडियन सैलरी पर लाख कितना है। फॉर एग्जाम्पल सीएससी के लिए मीडियन सैलरी था 26.10 लाख, ट्रिपल ई के लिए 18.92 लाख, ईसीई के लिए 19.15 लाख। और भी देखिए मैकेनिकल है, आईसी है, सीएचएल है, केमिकल है, और भी सारे ब्रांचेस के लिए यहाँ पे मीडियन सैलरी दी गई। आप चाहें तो एक बार पॉज करके देख सकते हैं। तो placements के बारे में हमने बात कर ली, कट ऑफ के बारे में भी मैंने बात कर लिया। अब आता है एक और इंपॉर्टेंट बात जो कि हमारी है फेस्ट। क्योंकि आप कॉलेज में रहेंगे, इतना ज़्यादा हेक्टिक होता है हमारा इंजीनियरिंग का शेड्यूल, तो हम लोगों को मौज मस्ती के लिए भी कुछ होना चाहिए। तो NIT Trichy उन, उन सारे कॉलेज में से एक है जहाँ पे आप लोगों को टेक फेस्ट हो या कल्चरल फेस्ट हो या one of the best in India आप लोग कह सकते हैं। Definitely not at par with I I Ts, I I T Mumbai, I I T Delhi से आप कंपेयर नहीं कर सकते, बट NIT Trichy की इनफैक्ट अगर आप मुझसे कहेंगे तो जितनी एन आई टीज़ है हमारी, उन सारे एन आई टीज़ में टॉप 5 में जितने भी फेस्ट होती हैं उनमें से आप इस फेस्ट को कंसिडर कर सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे तीन जो मेजर, अ, फेस्ट कह सकते हैं, इवेंट्स जो मनाए जाते हैं, उनमें से एक हमारा प्रज्ञान है जो कि हमारा टेक्निकल फेस्टिवल है, फेस्टेम्बर है जो कि हमारा एक कल्चरल फेस्टिवल है, और निट फेस्ट है जो कि हमारा इंटर डिपार्टमेंटल कल्चरल फेस्ट है, जिसमें आप चाहें तो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और क्योंकि यार कॉलेज के पास फंडिंग बहुत ज़्यादा होती है, कॉलेज के ऐसे एलुमनीज है जो कि बहुत बड़े बड़े कंपनीज में, वहाँ से भी फंड मिलता है कॉलेज को, तो कॉलेज डिसेंट लेवल पे ऑर्गेनाइज करती है ये फेस्ट हमारी, और आप लोग बहुत ज़्यादा इंजॉय करने वाले हो, इसकी 100% गारंटी मैं ले सकता हूँ। आप लोग पार्टिसिपेट भी कर सकते हो और इंजॉय भी कर सकते हो, दोनों ही चीज़। अब मैं बात करता हूँ स्पोर्ट्स Infrastructure की। Badminton court, sports ground, gymnasium, swimming pool और भी जितने सारे इंडोर और आउटडोर गेम एक्टिविटीज़ है जिसमें आप पार्टिसिपेट लेना चाहते हैं, inter school, inter IIT, inter NIT, sorry inter NIT अगर आप स्पोर्ट्स में फैसिलिटी पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो ये कॉलेज आपको एम्पल अपॉर्चुनिटी देती है, आप वहाँ पे जाके पार्टिसिपेट वगैरह कर सकते हो। ओवरऑल अगर मैं कहूँ तो जितने भी सारे एन आई टीज़ हैं उन सारे एन आई टीज़ में से ये एन आई टी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। कुछ बच्चे इसको चूज़ नहीं करते हैं, रीज़न बस ये है कि ये हमारी साउथ में, तो कुछ बच्चे एन आई टी इलाहाबाद को चूज़ कर लेते हैं, एम एन आई टी जयपुर को चूज़ कर लेते हैं, कर लेते हैं, ये आपके ऊपर चॉइस है। बट ओवरऑल अगर आप मुझसे कहेंगे NIT Trichy is a very very good college, आपकी एग्जामिनेशन काफ़ी अच्छी जाए, आप जिस चीज़ के लिए टारगेट कर रहे हैं वो कॉलेज आपको मिले। और आप मुझे डिस्क्रिप्शन पे या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपकी ड्रीम एनआईटी या ड्रीम आईआईटी कौन सी है, या फिर आप मुझे ये जरूर बताइएगा कि आगे मैं कौन से कॉलेज के ऊपर आप लोगों के लिए रिव्यू लेके आऊँ। तब तक के लिए बाय बाय।